हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको लेटेस्ट कॉम्पिटिटिव एग्जाम और जॉब अपडेट बताऊंगा, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक्स, नए लोग सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आप देख रहे हैं कल ही आने वाली थी चौंसठवीं बीपीएससी का फाइनल रिजल्ट, लेकिन ये भी दिया हुआ था अखबार में कल भी कि ये डिले हो सकती, लेकिन आज के प्रभात खबर पटना एडिशन में आप देख सकते हैं आज आ सकता है चौंसठवीं बीपीएससी का फाइनल रिजल्ट। बीपीएससी द्वारा आयोजित चौंसठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा का फाइनल रिजल्ट रविवार को आ सकता है। आयोग की वेबसाइट पर देर शाम इसे जारी किए जाने की संभावना है। आयोग के परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने बताया कि रिजल्ट तैयार कर लिया गया है। रविवार को आयोग के समक्ष उसे प्रस्तुत किया जाएगा और आयोग की मंजूरी मिलने के बाद जारी कर दिया जाएगा। जैसा कि कट ऑफ की चर्चा है 570 से 580, एग्जैक्ट की बात करें तो पाँच सौ उनहत्तर जनरल की, बीसी की पाँच सौ तिरपन और ये पाँच सौ उनहत्तर और ये आपको आठ अंक अगर कम कर दे पाँच सौ इकसठ है जो कि आपको बीसी की और पाँच सौ तिरपन ईबीसी की चर्चा है। लेकिन कितनी सही है ये तो कट ऑफ आने के बाद ही पता चलेगा। तो ये बहुत बेहतरीन मौका रहेगा। चौदह सौ साठ जो कई सालों से इंतजार और इतनी बड़ी संख्या में वो भी बीपीएससी से बहाली है जो कि पहले कभी नहीं हुई थी। तो ये बेहतरीन मौका है बिहार के युवाओं या अन्य राज्य जो भी परीक्षा दिए हैं इसमें और ख़ासकर इंटरव्यू जो दिए हैं उनके लिए तो बेहतरीन मौका है ही। उसके बाद आते हैं दूसरी खबरों पर। जेपीएससी से सोलह याचिकाओं पर कल होगा फैसला। तो झारखंड लोक सेवा आयोग की ओर से आयोजित छठी संयुक्त सिविल प्रतियोगिता परीक्षा के रिजल्ट को चुनौती देने वाली विभिन्न याचिकाओं पर सात जून को फैसला सुनाया जाएगा। झारखंड हाई कोर्ट के जस्टिस संजय कुमार द्विवेदी की अदालत फैसला सुनाएगी। ग्यारह फरवरी 2021 को अदालत ने सुनवाई पूरी होने के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया था। सोलह विभिन्न याचिकाओं पर अदालत द्वारा तीन फरवरी से लगातार सुनवाई की गई थी। राज्य सरकार की ओर से महाधिवक्ता राजीव रंजन व जेपीएससी की ओर से अधिवक्ता संजय पिपरवाल ने अपना पक्ष रखा था। उन्होंने प्रार्थियों को दलील का विरोध करते हुए अदालत को बताया था कि जेपीएससी विज्ञापन की शर्तों के अनुरूप छठी सिविल सेवा परीक्षा का रिजल्ट जारी किया था। इस रिजल्ट के आधार पर तीन सौ छब्बीस उम्मीदवारों के सफल घोषित किया गया। रिजल्ट प्रकाशित करने के बाद नियुक्ति के लिए राज्य सरकार को अनुशंसा भेजी गई। वादी प्रार्थियों का कहना था कि छठी जेपीएससी रिजल्ट में काफ़ी गड़बड़ी है, क्वालिफाइंग पेपर का अंक जोड़ा गया। जेपीएससी ने फाइनल रिजल्ट जारी किया जो गलत है। इसके अलावा रिजल्ट तैयार करने में और भी कई गड़बड़ी की गई। इस मामले में अदालत ने सफल अभ्यर्थियों को भी प्रतिवादी बनाया था। उल्लेखनीय है कि बहुत जो बहुत सारे नाम है याचिका दायर कर जेपीएससी को रिजल्ट को चुनौती दी थी। उन्होंने रिजल्ट को निरस्त कर दोबारा नए सिरे से रिजल्ट प्रकाशित करने की मांग की थी। मतलब इसमें जेपीएससी में सबसे बड़ा मामला चल रहा था कि उसमें जो सौ अंकों की जो हिंदी थी, जो विषय था, उसको जोड़ा गया।
तो अब देखना है कि कल है जो कि क्या फैसला है जो कि आएगा। उसके बाद आते हैं दूसरी खबरों पर, झारखंड से ही है। वर्ष 2016 में हुई थी शिक्षक पात्रता परीक्षा, तो ये झारखंड से है। तो राज्य में लगातार पाँचवें वर्ष भी शिक्षक पात्रता परीक्षा होने की संभावना नहीं है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की ओर से वर्ष 2019 में शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए नया नई नियमावली तैयार की गई थी। विभाग की ओर से झारखंड एकेडमिक काउंसिल की परीक्षा आयोजित करने के लिए पत्र भेजा गया था। झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से नियमावली में कुछ बिंदुओं पर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग से दिशा निर्देश मांगे गए थे। इसके बाद नियमावली में संशोधन की प्रक्रिया शुरू हुई थी, परंतु नियमावली में संशोधन की प्रक्रिया पूर्ण नहीं हो पाई। नियमावली में किए गए प्रावधान के प्रतिवर्ष सितंबर अक्टूबर में झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा का आयोजन किया है, परंतु अब तक नियमावली में संशोधन नहीं होने के कारण राज्य में लगातार पाँचवें वर्ष शिक्षक पात्रता परीक्षा होने की कम उम्मीद है। दस वर्षों में मात्र दो परीक्षा हुई है और ये भी 2013 और दूसरी 2016 में ली गई। प्रशिक्षण प्राप्त अभ्यर्थी नहीं बन पा रहे शिक्षक, तो शिक्षण प्रशिक्षण प्राप्त अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल होते हैं। ऐसे में पिछले पाँच वर्षों शिक्षक प्रशिक्षण प्राप्त अभ्यर्थी शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल नहीं हो रहे। तीन सालों में भी नहीं बन सकी है सेवा शर्त नियमावली। तो कॉलेज राज्य गठन के बाद 20 वर्ष के बाद भी इंटर कॉलेज शिक्षकों की झारखंड सेवा शर्त नियमावली नहीं बन सकी है। सेवा शर्त नियमावली बनाने की प्रक्रिया जो कि 2018 में शुरू हुई, परंतु अब तक इसे अंतिम रूप नहीं दिया गया है। वर्ष 2018 में झारखंड एकेडमिक काउंसिलिंग बोर्ड द्वारा नियमावली को सहमति दी गई थी, जिसके बाद आगे की कार्रवाई से माध्यमिक शिक्षा निदेशालय को भेजा गया था। मतलब ये भी है जो कि अटकी हुई है। शिक्षकों को बीएड की डिग्री की की अनिवार्यता से मिल सकती है छूट इस नियमावली में, ये फायदा हो सकता है। उसके बाद आते हैं जूनियर इंजीनियर की परीक्षा, जिसका काफ़ी इंतजार किया जा रहा है। तो राज्य के हजारों परीक्षार्थी कनीय अभियंता के रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। रिजल्ट जल्द जारी करने को लेकर शनिवार को ट्विटर अभियान इसमें पटना नंबर वन पर बना रहा। कनीय अभियंता की नियुक्ति के लिए 11 जनवरी को ही साक्षात्कार समाप्त, अब तक नहीं रिजल्ट नहीं आया। इसकी परीक्षा तकनीकी सेवा आयोग द्वारा ली गई थी। कनीय अभियंता के करीब तिरसठ सौ उनासी पदों पर नियुक्ति होनी है। छात्रों ने बताया कि बिहार तकनीकी सेवा आयोग द्वारा वर्ष 2019 में ही कनीय अभियंता की बहाली के लिए विज्ञापन निकाला गया था। इसमें कनीय अभियंता, सैनिक, यांत्रिक तिरसठ सौ उनासी नियमित पदों के विरुद्ध विज्ञापन है। इसका मेरिट लिस्ट भी है जो कि अभी तक तैयार नहीं किया जा सकता। तकनीकी आयोग के अध्यक्ष अजय चौधरी का कहना है कि रिजल्ट जारी करने की प्रक्रिया चल रही थी, पर मुख्य परीक्षा में प्रभारी कोरोना के निधन होने के अलावा 10 से अधिक संक्रमित हो गए। ऐसी स्थिति में छात्रों को धैर्य रखना पड़ेगा, अभी रिजल्ट में कुछ समय और लगेगा।
परीक्षार्थियों के क्या आरोप है? आयोग के वरीय अधिकारी अलग अलग समय पर मेरिट लिस्ट जारी करने की तारीख बताकर भ्रमित कर रहे हैं, लेकिन मेरिट लिस्ट प्रकाशित नहीं किया जा रहा। जूनियर इंजीनियर की बहाली आयोग द्वारा सर्वप्रथम निकाली गई थी। इसके बाद डॉक्टर और नर्स की अन्य सभी बहालियों को पूर्ण करा दिया गया, पर जूनियर इंजीनियर की बहाली पिछले दो सालों से लंबित है। तो इसकी मांग है जो कि रिजल्ट जल्द जारी करने की मांग किया जा रहा है। फिर बिहार से ही है खबर, टीईटी प्रमाण पत्र को मान्यता पर नियोजन की उम्र नहीं बची। टीईटी प्रमाण के प्रमाण पत्र को ताउम्र की मान्यता तो दे ही दी गई, लेकिन हजारों अभ्यर्थी इसके बावजूद शिक्षक नहीं बन पाएंगे, क्योंकि इन अभ्यर्थियों की नियोजन के लिए उम्र सीमा ही खत्म हो गई है। इसमें 2011 और 2017 में हुए टीईटी इसमें के अधिक अभ्यर्थी शामिल हैं। विभिन्न नियोजन कार्यालय की माने तो सैकड़ों अभ्यर्थियों की उम्र सीमा खत्म हो चुकी है। ऐसे में इन अभ्यर्थियों के पास टीईटी प्रमाण पत्र होने के बावजूद नियोजन में शामिल नहीं हो पाएंगे। ज्ञात हो कि नियोजन के लिए सामान्य श्रेणी अभ्यर्थियों के लिए सैंतीस वर्ष की उम्र चाहिए, लेकिन अगर अभ्यर्थी की उम्र सैंतीस पार कर जाएगी तो वे फिर नियोजन शिक्षा में नियोजन में शामिल नहीं हो पाएंगे। शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार की माने तो टीईटी के प्रमाण पत्र की सात साल की बाध्यता को समाप्त कर दी गई है। प्रमाण पत्र की बाध्यता खत्म होने अभ्यर्थी ताउम्र पर इस प्रमाण पत्र का इस्तेमाल कर सकते, लेकिन तभी करेंगे जब नियोजन के लिए उम्र बची रहेगी। अभ्यर्थी अरुणेश कुमार ने बताया कि 2011 में टीईटी पास किया, लेकिन अभी तक नियोजन नहीं हो पाया है। नियोजन नहीं होने से इनकी उम्र खत्म हो गई है। अब टीईटी पास करने के बाद भी वो अब नियोजन में शामिल नहीं हो पाएंगे। वहीं अभ्यर्थी प्रियंका कुमारी ने बताया कि 2017 में टीईटी उत्तीर्ण है, लेकिन उम्र सीमा खत्म हो गई है। बिहार सरकार ने शिक्षक नियोजन 2015 के बाद नहीं किया है। प्राथमिक और मध्य विद्यालय पांचवा नियोजन 2015 में किया गया था। इसके बाद 2019 में छठा नियोजन के लिए आवेदन लिया गया था। अब 2021 में छठे नियोजन के तहत मेधा सूची निकालने का आदेश दिया गया है। टीईटी और एसटीईटी उत्तीर्ण शिक्षक संघ के प्रवक्ता अश्विनी पांडे ने बताया कि प्रमाण पत्र की ताउम्र तो कर दिया, लेकिन सरकार को नियोजन नियमित लेना चाहिए। इससे अधिक से अधिक अभ्यर्थी को फायदा होगा। इसके अलावा उम्र सीमा को भी बढ़ाने की बढ़ानी चाहिए। तो ये आपने देखा कि टीटी का प्रमाण पत्र भले ही मान्यता मिल गई, लेकिन बहुत सारे अभ्यर्थियों का एज निकल रहा है। बिहार से ही है ये भी खबर। तो सूबे में उनासी एएनएम की नियुक्ति का फर्जी आदेश। तो राज्य में एएनएम की भर्ती का फर्जी आदेश जारी होने का मामला सामने आया है। जालसाजों ने सभी जिलों में उनासी एएनएम की नियुक्ति का फर्जी आदेश स्वास्थ्य निदेशालय के नाम से जारी कर दिया है। साथ ही नियुक्ति को लेकर अभ्यर्थियों के नाम सहित जिलों का आवंटन भी कर दिया गया। निदेशालय के ज्ञापन आदेश में फर्जी नियुक्ति के क्रम में बताया कि कोविड नाइन्टीन के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए एएनएम नर्स नियमित नियुक्ति जिला आवंटन आदेश जारी। हालांकि इसकी भनक स्वास्थ्य विभाग को लग गई और विभाग ने पत्र जारी करके पूरी तरह जालसाजी करार दिया। निदेशक स्वास्थ्य सेवाएं बिहार डॉक्टर कौशल कुमार ने सभी जिलों के सिविल सर्जनों को निर्देश दिया है। असामाजिक तत्वों द्वारा ए उनासी एएनएम की नियुक्ति हेतु जारी आदेश पूरी तरह फर्जी है। उन्होंने इस प्रकार के किसी भी आदेश का खंडन कहा कि फर्जी नियुक्ति संबंध जारी पत्र कोई कार्रवाई न की जाए। तो ये आपने देख रहा कि ये भी उनासी है। अगर आप लोग इसके चक्कर में फंसे हैं तो इससे चक्कर में ना पड़े।
उसके बाद आते हैं दूसरी अन्य खबर, बड़ी खबरों पर। डीएलएड 2021 दाखिले के लिए प्रवेश परीक्षा नहीं होगी। तो diploma in elementary education DElEd के पूर्व में बीटीसी के 2021-22 सत्र में प्रवेश की परीक्षा नहीं होगी। 2021-22 सत्र में भी पूर्व की तरह हाई स्कूल, इंटर और स्नातक के अंकों के बनाने वाली मेरिट के आधार पर दाखिला लिया जाएगा। सरकार ने परीक्षा के माध्यम से प्रवेश लेने के परीक्षा नियामक प्राधिकारी के प्रस्ताव को ठुकरा दिया है। प्रदेश के सड़सठ जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थानों में दस हज़ार छः सौ और इकतीस सौ तीन निजी डीएलएड कॉलेजों में दो लाख इकतीस हज़ार छः सौ कुल दो लाख बयालीस हज़ार दो सौ सीटें हैं। इन पर मेरिट पर प्रवेश लिया जाता है। इस साल प्रवेश परीक्षा कराने का प्रस्ताव भेजा गया जो खारिज हो गया। टीईटी के ऑनलाइन आवेदन में देरी संभव। तो उत्तर प्रदेश टीईटी के ऑनलाइन आवेदन में भी जल्द शुरू होने का आसार नहीं है। परीक्षा नियामक पदाधिकारी ने पंद्रह जून का आवेदन का प्रस्ताव भेजा था, लेकिन वर्तमान परिस्थितियों में आवेदन शुरू होना मुमकिन नहीं दिख रहा है। सितंबर माह में हो सकती है प्रारंभिक अर्हता परीक्षा। तो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के लिए आवेदन ले रहा है। सब कुछ योजना के हिसाब से हो रहा है तो अगस्त में लिखित परीक्षा हो सकती है। द्विस्तरीय परीक्षा प्रणाली में पीईटी के लिए आवेदन लेने की कार्रवाई इक्कीस जून को पूरी हो जाएगी। आयोग आवेदन के साथ साथ परीक्षा एजेंसी के चयन की कार्रवाई भी कर रहा है। प्रयास है कि आवेदन व एजेंसी का चयन काम एक साथ पूरा हो जाए। आवेदकों की स्थिति है जो कि स्पष्ट होते ही एजेंसी परीक्षा की तैयारी शुरू कर सकेगी। परीक्षा एजेंसी को पूरी प्रक्रिया संपन्न कराने के लिए तीन महीने का समय दिया जा सकता है। और इसमें क्या क्या है जो लोग अभी नहीं भरे हैं, क्योंकि ये योग्यता जो है न्यूनतम कम से कम होनी चाहिए, दसवां पास होना चाहिए, अठारह से चालीस वर्ष एज होना चाहिए। आवेदन प्रारंभ पच्चीस मई से ही हो गया, अंतिम तिथि इक्कीस जून दो हज़ार इक्कीस, भूल सुधार के लिए अट्ठाईस। ये वेबसाइट कौन सा है आप जा सकते हैं, आप U P S S C पर है जो कि जा जाकर कर सकते हैं। इसमें आपने देखा कि आपको अगर आप दसवीं पास हैं उसके ऊपर ये प्रीलिमिनरी जो एलिजिबिलिटी टेस्ट है वो होगा। ये समूह ग, ख और ग भर्तियों के लिए है जो कि ये वैकेंसी, और लगभग है जो कि कहा जा रहा है कि ये पचास हज़ार वैकेंसी है। तो ये बहुत बड़ा आ, मौका है और इसको पास करने के बाद ही है जो कि आपको इसमें हज़ारों युवाओं को नौकरी मिल सकता है। इसमें बीएड के लिए अड़तीस हज़ार आठ सौ छः अभ्यर्थियों ने पटना को चुना पर। तो कहाँ कहाँ लोगों ने चुना सर? तो बिहार राज्य स्तरीय दो वर्षीय बीएड एवं शिक्षा शास्त्री में नामांकन के लिए प्रवेश परीक्षा सी टी बी एड दो हज़ार इक्कीस के लिए परीक्षा प्रपत्र बिना विलंब शुल्क के साथ भरने की तिथि शनिवार को समाप्त हो गई।
रविवार से आठ जून तक विलंब शुल्क के साथ फॉर्म भरा जाना है। करीब पैंतीस हज़ार सीटों के लिए शनिवार को शाम तक कुल एक लाख चौंतीस हज़ार नौ सौ बाईस अभ्यर्थियों ने आवेदन पत्र भरा, जिसमें शिक्षा शास्त्री के लिए दो सौ चार आवेदन आए। राज्य के ग्यारह शहरों में परीक्षा केंद्र निर्धारित किए गए हैं। विभिन्न विश्वविद्यालय से नोडल पदाधिकारी के माध्यम से बीएड कॉलेज की अद्यतन सूची प्राप्त की जा रही है। नोडल पदाधिकारी अशोक कुमार मेहता ने बताया कि परीक्षा के आयोजन से संबंधित तैयारी अभी नोडल विश्वविद्यालय में तेजी से चल रही है। ग्यारह जुलाई को परीक्षा की तिथि प्रस्तावित है। सर्वाधिक अड़तीस हज़ार आठ सौ छः अभ्यर्थियों ने परीक्षा के लिए पटना परीक्षा केंद्रों का चयन किया। तो आप देख सकते हैं कहाँ कहाँ कितने लोगों ने चयन किया। तो पटना में सबसे ज़्यादा है जो कि अड़तीस हज़ार आठ सौ छः है। अब उसके बाद किसकी है? तो उसके बाद है आपको बारह हज़ार छः सौ अठारह दरभंगा के लिए हुआ है। उसके सॉरी, उसके बाद मुजफ्फरपुर है, पटना के बाद पंद्रह हज़ार पाँच सौ पचास, उसके बाद दरभंगा है बारह उसके बाद गया है चौदह हज़ार आठ सौ चौहत्तर, उसके बाद है दरभंगा। इस तरह आपको भागलपुर में नौ हज़ार नौ सौ सात है, आरा में आठ हज़ार नौ सौ छप्पन है, पूर्णिया में सात हज़ार नौ सौ छः है, मधेपुरा में आठ हज़ार दो सौ पाँच है, मुंगेर में बयालीस सौ तीस है। तो सबसे कम है जो कि आपको मुंगेर में है। उसके बाद अगर कहें तो हाजीपुर में है। तो ये इन जगहों पर है जो कि परीक्षा होगी ग्यारह शहरों में और एक लाख चौंतीस हज़ार नौ सौ बाईस और कुछ जो विलम्ब के साथ शुल्क में है जो जमा करेंगे वो फॉर्म भरेंगे। तो इनकी संख्या लगभग अब इतनी तय है और परीक्षा जो है आपको ग्यारह जुलाई को हो पाएगी कि नहीं ये तो कुछ दिन के बाद ही पता चलेगा। जुलाई में भी डीए नहीं मिलने की आशंका। तो संक्रमण को लेकर बदली परिस्थितियों के बीच केंद्रीय व राज्य कर्मचारियों को जुलाई से भी महँगाई भत्ता नहीं मिलने की आशंका सताने लगी है। वित्त मंत्रालय के अफसरों और कर्मचारी नेताओं का आठ मई को प्रस्तावित बैठक नहीं होने की वजह से उनकी आशंका को और बल मिल रहा है। ऐसे में उन्होंने आंदोलन की भी चेतावनी दी है। केंद्रीय और राज्य कर्मियों का एक जनवरी 2020 से ही डीए फ्रीज है। इस तरह से उन्हें डीए में तीन बढ़ोतरी का लाभ नहीं मिला। इस दौरान सत्रह से बढ़कर अट्ठाईस फीसदी डीए हो गया है। जुलाई में भी चार या पाँच फीसदी बढ़ोतरी हो सकती है, तो बत्तीस या तैंतीस डीए जो कि संभावित है। सरकार की ओर से जुड़े बड़े डीए का लाभ दिए जाने के संकेत दिया गया, लेकिन अफसरों की बैठक नहीं होने की वजह से कर्मचारियों को आशंका है। इसके अलावा इन्हें यह भी आशंका दूसरी लहर के बाद सरकार को कई स्तर पर आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में डीए आगे भी फ्रीज किया जा सकता है। Confederation of central government employees and workers के अध्यक्ष सुभाष पांडे का कहना है कि बढ़ा डीए दिया जाने की घोषणा नहीं की गई तो कर्मचारी पेंशनर आंदोलन के लिए बाध्य होंगे। उत्तर प्रदेश राज्य कर्मचारी मंडल अध्यक्ष अश्विनी कुमार ने कहा कि आगे भी डीए फ्रीज किए जाने की आशंका जताई जा रही है। तो देखना है कि क्या मिलेगा या नहीं मिलेगा। दिव्यांग अभ्यर्थियों के आवेदन के लिए हर जिले में बनेंगे सेल। तो उच्च न्यायालय के आदेश के बाद शिक्षक पद के लिए दिव्यांग अभ्यर्थियों की नियुक्ति प्रक्रिया में सरकार फूक फूक कर कदम रख रही है। छूटे अभ्यर्थियों से ग्यारह जून से आवेदन लिए जाएँगे। इसकी निगरानी हर जिले में जिला शिक्षा पदाधिकारी के नेतृत्व में क्या करेगा, एक सेल काम करेगा।
फिर परीक्षा में दस से कम नंबर लाने वाले अमीन हटेंगे। तो नवनियोजित अमीन और प्रखंडों में बनने वाले आधुनिक अभिलेखागारों को लेकर सरकार ने कड़ा रुख अख्तियार कर लिया है। ट्रेनिंग के बाद ली गई परीक्षा में किसी अमीन को 10 प्रतिशत से कम नंबर आएगा तो उनकी नौकरी जाएगी। साथ ही इन जिलों में आधुनिक रिकॉर्ड रूम में बनने में देरी होगी, वहाँ के अधिकारियों को अर्धशासकीय पत्र भेजा जाएगा। अपर मुख्य सचिव ने प्रशिक्षण के बाद हुई परीक्षा में खराब प्रदर्शन करने वाले अमीनों को कारण बताओ नोटिस जारी करने का निर्देश दिया है। विभाग के निदेशक जय सिंह ने बताया कि चालीस फ़ीसदी से कम अंक लाने वाले अमीनों की संख्या पचहत्तर है। इन सभी से स्पष्टीकरण मांगा जा रहा है। दस प्रतिशत से कम अंक लाने वाले अमीनों को नोटिस देकर पद से हटाने की कार्रवाई की जाएगी। उनकी समीक्षा के साथ ही दस से चालीस अंकों के बीच लाने वाले अमीनों को बेहतर के लिए एक बार और मौका दिया जाता है। सभी सर, सर्वे निदेशालय ने नवनियोजित चार सौ सतासी अमीनों का मार्च अप्रैल में प्रशिक्षण दिया था। प्रशिक्षण के बाद ऑनलाइन और ऑफलाइन परीक्षा ली गई थी। इसके बाद अप्रैल में उनको चार सौ सतासी अंचलों में पदस्थापित कर दिया गया था। अपर मुख्य सचिव द्वारा निदेशक को यह निर्देश दिया गया कि फील्ड में अमीनों द्वारा किए गए मापों कार्यों की निगरानी की जाए। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग जल्द ही ई मापी सुविधा बिहार के रैयतों को देने वाली है। इस काम में नवनियोजन अमीनों की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण है। अपर मुख्य सचिव ने सभी डीएम को मॉडर्न रिकॉर्ड रूम कार्य में विलंब की वजह से डीओ लेटर देने का निर्देश दिया। साथ ही सभी अपर समाहर्ताओं की इस मद में खर्च का राशि का ब्यौरा किया। आधुनिक अभिलेखागार है जो कि शुरू होना है। पाँच सौ चौंतीस अंचलों में दो सौ अड़सठ सड़सठ में भू अभिलेख और परिमाप निदेशालय ने दो चरणों में दो सौ सड़सठ अंचलों को अभिलेखागार सोलह लाख दस हज़ार प्रति जो कि अभिलेखागार को दे दी है। तो ये जो है आपको अगर परीक्षा में ये दस से कम नंबर लाते हैं तो इनको हटाया जाएगा। यूपीपीएससी अर्हता परीक्षा से पहले खत्म करेगा बैकलॉग। तो उत्तर प्रदेश अन्य सेवा चयन आयोग प्रारंभिक अर्हता परीक्षा से पहले अपने सारे बैकलॉग को खत्म कर लेना चाहता है। आयोग के चेयरमैन प्रवीर कुमार ने इस संबंध में आयोग के अधिकारियों को निर्देश दिया है। आयोग के प्रत्येक 10 से 15 दिन पर एक रुके हुए भर्ती परीक्षा का परिणाम जारी करना चाहता है, जिसके प्रारंभिक अर्हता परीक्षा होने के बाद नई भर्तियाँ तेजी से पूरी की जा सके। करीब अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में करीब 10 भर्ती परीक्षाओं का परिणाम जो कि रुका हुआ है। इसके चलते पात्रों को नौकरियाँ नहीं मिल रही है और आयोग के ऊपर भी इन भर्तियों को परीक्षाओं को परिणाम जारी करने का दबाव है। कोरोना संक्रमण के चलते आयोग का कामकाज भी प्रभावित हुआ। न तो समय से परीक्षाएँ हो पा रही है, न ही भर्ती परिणाम जारी हो रहे हैं। आयोग के चेयरमैन प्रवीर कहते हैं कि उनका मकसद पारदर्शी तरीके से भर्ती प्रक्रिया को पूरा करना है। गैर विवादित भर्तियों की परीक्षा परिणाम बनवाने की दिशा में काम शुरू कर दिया है, जिससे प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पहले सभी परिणाम है जो कि जारी कर दिए जाएँ। तो इसी अपडेट के साथ।